हम जानते हैं कि रासाइनिक योगिकों की संख्या बहुत अधिक है प्रत्य एक योगिक के अपने विशेश्ट गुन धर्म होते हैं कुछ योगिक ठोसा वस्था में पाई जाते हैं कुछ तरल अवस्था में तो कुछ गैसी अवस्था में योगिकों के रंग भी भिन भिन होते हैं, कोई सफेद, कोई पीला, कोई हरा, तो कोई नीला कुछ योगिक जल में विले होते हैं, तो कुछ एविले कुछ योगिकों के जली विलियन विद्युधारा का चालन करते हैं, तो कुछ के नहीं ऐसे योगिक जो विलियन या गलित अवस्था में धन और रिन आयनों में वियोजित होकर विद्युद्धारा का चालन करते हैं, उन्हें विद्युत अभगटे कहते हैं विद्युद्धारा प्रवाहित करने पर ये आयन विपरीत आवेशित इलक्टोडों की और अभिगमन करते हैं धन आयन रिन इलक्टोड जिसे कैथोड कहते हैं की और तथा रिन आयन धन इलक्टोड जिसे अनोड कहते हैं की और अभिगमन करते हैं इन इलक्टोडों पर पहुंचकर ये आयन निरावेशित हो जाते हैं। विद्युत धारा द्वारा होने वाले रासाइनिक अबगटन को विद्युत अबगटन कहते हैं। उधारण के लिए यदि हम जल में थोड़ा सल्फियुरी कमन डाल कर उसमें प्लेटिनम के दो इलक्टोडों की सायता से विद्युत धारा गुजारें तो धन इलक्टोड पर ऑक्सिजन, गैस तथा रिन इलक्टोड पर हैड्रिजन गैस उत्सरजित होती है। विद्युत अफगटन प्रक्रम का उप्योग कई उद्योगों में किया जाता है। की आवशक्ता होगी, शुद्य तामर की पत्ली पत्टी, अशुद्य तामर की पत्टी, कॉपर सल्फेट का विलियन, आसुत जल, तनु सल्फिरी कमल, ड्रॉपर, दो छिद्र युक्त गत्ते का टुकडा, सहियो जक्तार जो पत्टियों से जोड़े हुए हैं, सैल होल्डर दो शुष्क सैल सहित, रेग माल का टुकडा, प्लग और कुंजी, आईए अब हम इस प्रियोग को करते हैं, इसके लिए हमें, जो सैल है, इसका ये रेण ध्रुव है, ये धन ध्रुव है, तो जो रेण ध्रुव है, उससे हम, अभी इसमें से हम कुंजी निकाल लेते हैं, और इस रेण ध्रुव वाली जो एक सैयो जक्तार हमने कुंजी से बांदी हुई है, इसी प्लग के दूसरे इससे में, पहले हम इसको जो तार है, इसको रेण माल से रगड लेते हैं, क्योंकि इस पर कुछ ऑक्साइड कार्बोनेट्स की परद जम जाती है, उसको साफ करना जरूरी है, और फिर इसको हम प्लग के साथ इस तरह से लगा देते हैं, इसी प्रकार जो अशुद तामर की पट्टी है, तो धन ध्रूव वाले सिरे से उसको हम जोडते हैं, जो धन इलक्टोड है, इसको भी हम पहले थोड़ा साफ कर लेते हैं, और फिर इसको धन इलक्टोड से हम जोड देते हैं, अब ये दोनों पट्टियों को हमें इस विलियन में रखना है, इसको थोड़ा साफ शेक भी कर देते हैं, ये दोनों पट्टियां जिसमें ये अशुद तामर की पट्टी है, ये जो दो छिद्र वाला टुकडा है गत्ते का इसमें से डाल देते हैं, दूसरा जो शुद्ध तामर की पट्टी है उसको हम दूसरे छिदर से डाल देते हैं इस पट्टी से आईए अब हम प्लग में कुंजी लगा कर इस विद्यूत अफगटनी सैल में से विद्यूत धारा को प्रवाहित करते हैं यह इस तरह से हमने कुंजी इसमें लगाई कुछ समय बाद हम देख सकते हैं यदि हम इस सैल में काफी देर तक विद्यूत धारा प्रवाहित करें तो यह देखेंगे कि अशुद्ध तामर्की पठी की मोटाई कम हो जाती है और शुद्ध तामर्की पठी की मोटाई बढ़ जाती है क्योंकि इस पर नई परचड़ रही है तामे के परमानू आकर के इस पर चिपक गए है आईए देखें कि ऐसा क्यों होता है अशुद्ध कौपर से बने धन इलक्टोड यानी एनोड परसे कौपर धातू कौपर सल्फेट के विलियन में घुल जाती है और इसी कारण विद्यूत प्रवाह होता है इस इलक्टोड की मोटाई कम हो जाती है कोपर सल्फेट के विलियन में विद्यमान कोपर आइन्स कैथोड पर शुद कोपर धातू के रूप में जमा हो जाते है यदि हम दोनों इलेक्टोडों पर होने वाली अविकरियाओं को एक साथ देखें तो पाएंगे की एनोड से अशुद कोपर, कोपर आइनों के रूप में कोपर सल्फेट के विलियन में विले हो जाता है तथा विलियन में से कोपर आइन्स समान मातरा में कैथोड पर शुद कोपर के रूप में जमा हो जाते है यदि हम दोनों इलेक्टोरों पर होने वाली अभिक्रियाओं को एक साथ देखें तो पाएंगे कि एनोड से अशुद कोपर, कोपर आएनों के रूप में कोपर सल्फेट के विलियन में विले हो जाता है तथा इस विलियन में से कोपर आइनों की समान मात्रा कैथोड पर शुद्ध कापर की रूप में जमा हो जाती है झाल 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 झाल